खबर है मिर्जापुर से जिगनाथाना छेतर के विहसडा बाजार इस्थित एंडियन बैंक के एटियम में कार गुजारी कर ग्राहों को का पैसा लूटने वाले दो यूवक को रविवार को बारवजे दिन में पुलिस ने कुछ दूर तक दोड़ा कर पकड़ लिया जबकि एक यूवक भाग निकला बिहसडा बाजार निवासी किसन गुप्ता पुत्र बुद्धूराम ने बताया कि दस बजे दिन से वह एटियम में दस हजार रुपए निकालने के लिए कार्ड लगाया था पैसा बाहर नहीं निकला तो वह घर लोड़ गया कुछ ही देर बाद म यूवक को पकड़ लिया जबकि एक खेत के रास्ते भाग निकला थाना प्रभारी सेलेस राय ने बताया कि पकड़े गए दोनों यूवक फतेपुर जिले के निवासी हैं मौके से भागे यूवक की तलास के एलिये स्टी एफ भी यहां पहुच गई है थाना प्रभारी ने बताया कि एटियम में तोड़ फोड़ कर ब्रहांको का पैसा गायब करने का मामला है फारार चल रहे यूवक की तलास में छापे मारी की जा रही है सिग्र ही गिरफतार करके मामले का खुलासा कर दिया जाएगा वि यानि जिस घटना से लोग पकड़े गए उनका 6,000 उनका 6,000 उनका 6,000 सिर्फ और बाकी उन लोग और पैसे लिए हैं और कईसे कईसे टेप लगा के एटियम में बना कर उसनों लगा है जो भागा है उसारा पैसा वही लेके बागा है इन लोग पास पैसा नहीं है है क्या कट्ना घट ही है हमने सुन्ट रथ पैसा निगाल लूबजे टींम से कंई सब कुछ किया पैसा मे पेसा काट गया पैसा इंयों पैसा चैठा निकला नहीं बाहर और अ छो में सो तो यह गटना के विए गटना हाई नौ बजे कौन सी बैंक एटियम था यह वह इलावाद एटियम तो कितने कितने लोग से ओलो वाब तीन लोग से किने पगड़े गए दो पगड़े एक फ्राइब है तो प्रसाथन ने क्या करवाई कुछ की आप कुछ अंकारी उसके बाद है कुछ नहीं हो बोले का तिंगी पैसा मिल गया तो हमने का हां सब्सक्राइब है क्या चाहते हैं जो बाद देशा आपका पैसा शाह जार गया तो आप चाहते हैं को भी पैसा पापत हो जाए अब देखिए अब बुलों के लिए जो चोरी किया है बुलों सिर्थ अमान ठोड़ी लेंगे जो में था हो फड़ार है तो फाग गया